बहुत ही अच्छा आप लोग को ऐसे ही जुड़े रहो और छशनी दिखाने से पहले आप लोग के काम करोगे कि यह जो विडियो है इसे अपने सारे स्टूडेंटों के बाद सारे दोस्तों के पास सेयर कर दोगे ठीक है छलिए इस्टार्ड किया जया है सबसे पहलें यहीं जो हिएं इसर को अपनीय एक दिखाई दे रही है और फिर इधर साहिड में दो दिखाई दे रही है तो एक वाद और एक एक दो तीन और पीछे की तरफ दिखाई दे रही है एक चार तो हमारा जो हैड री जाने उपर की तरफ उसमें कितनी चार है चार अटिया दिखाई दे रही है लेकिन फिर आप लोग नीचे की तरफ देखों यह वाली जो बोन हैं इसे हम लोग मैंडिब उसे हम लोग कहते हैं अब मोलर चुकि इस मोलर की संख्या तीन होती है जैसे एक वो हो गया फिर दूसरा ये और तीसरा ये तो इसको हम लोग कहते हैं फरस्ट मोलर इसको कहते हैं सेकेंड मोलर और इसको कहते हैं थार्ड मोलर बाकी अब आगे आते हैं तो मोलर के बास जाता ह है प् Liberty on Clay Ch Flying frog की होती है जैसे अप जृट्ज रहे हो और यह है फथ प्री मोलर स्मर्छ में आ रहाना Nesht आतो देखोगे तो इसवाले टीद्द को कहते हैं कना ऐन के संक्या भी एक हिती है एक ओपर होता है और एक नीचे होता है कि तो इसे वाले को हमsomething करते हैं इस procedure और incision में भी यह lateral incision लेकिन अबर ओफ देखो कि जो यह मावूद हैं मावूद के विल्गुल central region में एक इंसिजर दिखाई दे रहा है इसलिए इसाइब को हम लोग कहते हैं central incisor Central incisor की तंखया में दोनों हो capital incisor angee फिर इसके बगल में आप भोग देख रहा है तो यह है electoral Cisors these side में फिर से canine अब फिर से क्या होगा प्री-m Qi तो यह प्रकार से आपका जो तीत होता है वह 32 है और आप लोग देख लिए नेस टम इसी में स्टार्ट करना जा रही है यह देखो यह जो आप लोगों देख रहा है इसमें अलग अलग तरीके से बताया गया जैसे इसमें देखिए यहां पर क्या हो रहा है जो जितना भी है वो सबके सब कलर्फुल पार्ट में कर दिया है आप लोगों काफी इजी वे में यह समझ में आ जाएगा यहां पर देखिए जो मेंडिबूल हमने बता रहा थे मेंडिबूल जो है उसके तीत कैसे लगे रहाते हैं मेंडिबूल के उपर चलिए हम क्या करते हैं इसमेंडिबूल को हटा देते हैं यह जो मेंडिबूल को लुको देख लेते हैं आप लोगो ना देखें अब हम लोग क्या करते हैं आगे की तरब वीडियो को कॉंटिन्यू करते हैं चलिए यह जो हमारा जो ब्लू कलर का देख रहा है उसे आप लुक देखों यह हमारा जो जबडा होता है जो तीप्त के नीचे होते हैं उसके पास भी ब्लड की सप्लाई पूरी की पूरी दे रहती है अब मैं लोak क्या अत्रै करते हैं और यह रीवुब कर देते हैं तो देखें पुरा झाल जैसे हमलोगा पूरा जासे फैल नर्य जैसे हैं पूरा पूरा खऴा हुआ दो यहां पर किती तरफ दीख राया है यहां पे तो यह जो होता है वो हमारे हेड रिजन को जो हेड होता है हेड बोन उसको रुकने का काम करता है इसलिए इसलिए एटलस बोन कहते हैं यहां से लेकर के और यहां तक की बोन को हम लोग सर्वाइकल बोन कहते हैं उपर से लेकर के यहां से और यहां तक के बोन को हम ल सबसे पहले फर्स्ट थोड़ा और जूम कर लिए फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्थ फीफ्ट शीक्स सेवन तो एटलस की संख्री सर्वाइकल बॉन की संख्या साथ है इस आप लेकिन इसके नीचे देखिए यह वाला इसके नीचे यानि कि जो थोरेक्स रिजन है वो तो साथ होगा लेकिन कई लोग सोच रहे होगे कि जो ऊट होते हैं यानि कि जो कैमल होते हैं उसमें बॉन की संख्या कितनी होगी तो नहीं ऐसी कोई बात नहीं जो भी मैमेलियंस हैं सब में बॉन की संख्या जो सर्वाइकल बॉन होता है जो गर्दन में बॉन होता है उसकी संख्या साथ ही होता है तो अब जो हम लोगी स्टार्ट करते हैं थोरेक्स यह थोरेक्स फरस्ट था अब इसकी जो संख्या है व लेकिन इसके जो नीचे का बोन आ जाता है उसे हम लोगो लंबर बोन कहते हैं देखिए यह जो भी नीचे की तरफ जा रहे हो यह सब के सब लंबर बोन है तो इस प्रकार से आप लोग गिन लिए सबसे उपर की तरफ साथ थी उसके नीचे थोरेक्स की संगया 12 और नीचे सब सब से यह सबबसे लंबर थे सब लेकिन अब इधर साइड मेंदेखिए यह जो बोन दिखाई दे रहे हां यह जो दिखाई दे रहा है और नीचे की तरफ एक और है, यहां पर देखिए, तो आप लोग नौ रिप्स ऐसे बता सकते हो, लेकिन यहां पर एक जो बोन दिख रहा है, इस वाले बोन को हम लोग क्लैविकल करते हैं, लेकिन गाओं की भासा में इसी बोन को हम लोग हसली के नाम से भी जाना जाता है, त लोग चेस्ट बोन भी देख लिए, और एक और यह बात ही, यह जो आप लोग को दिख रहा है, इसे स्कैपुला कहते है, लाश्ट में यहां पर नीचे भी देख लिए, इसे हिप बोन या पैल्लिक रिजन के नाम से भी जाना जाता है, और लाश्ट वाला एक और भी देख सबसे नीचे के तरफ यहां पर है ठीक है स्क्रोड के नाम से इसको भी जाना जाता है चलिए नेस्ट हम लोग आते हैं यहां पर देखिए तो वही जो लंबर रिजन का जो भी बॉन था वर्टिब्रल कालम का उसी को डिटेल में यह केवल उसी को दिये हुए तो देख रहा है एक एक पून कैसे यह आपस में अरेंज है तो नेस्ट बहुत एचा आप लोग बहुत देर से वेट भी कर रहते हैं कई लोग बोल की रहते हैं कि सर हर्ट प्लीज दिखाईएगा तो देख लीजे आप हम लोग यहां पर देख लेते हैं फिर आगे जो रियल हर्ट है उसे और भी कभी टाइम मिलेगा तो दिखाने का काम करेंगे लेकिन उससे पहले आप लोगे बात बता दो कि जो हुमन का हर्ट होता है उसमें तो फोर्स चेमबर होते हैं लेकिन ऐसे एक एनिमल का नाम बताओ ऐसे और गणिसम का नाम बताओ जिसमें जो बोन की संख्या हो वो स्सली जो हर्ट है उसमें टेमबर की संख्या सिर्फ तीन हो जल्दी कमेंड करके बादे करने की अब जो हर्ट है इसके साइड में देखने का प्रयाज कीजे यहां कि यह जो है नीचे की तरफ जो है इसे हम लोग कहते हैं वेंटिकिल और ऊपर की तरफ होता है आरी के तो यह दोनों पंप करके और बहुत ही अच्छा भी लग रहा है कि आप लोग देख सकते हो चाहरो तरफ से कि पिश्ट करते हैं बहुत ही इंट्रिस्टेट टॉपिक किड्नी के बारे में हम लोग भी कुछ समझ लें क्यों कि तो किड्नी का जो इस्टक्शनल और फंच्शनल जो यूनिट होता है उसे नेफ्रान कहते हैं अभी इसी में हम आप लोग नेफ्रान भी दिखा दे रहा है नेतब लेगन तक तक हम लोग देखें यह जो आप लोग के और इसरे की तरफ देख रहे होने इसर साइद में मूद्भ कर तो यहां पर एक रेड़ कलर पी यह जो ऐसल देखरी है देख रहे वाप direktेजों तो इस बेसल का यह से और और ज्यान दीजिए जो रेड कलर का वेशल देख रहा है इसे रिनल आर्टरी और जो ब्लू कलर का दिख रहा है इसे हम लोग कहते है रिनल बैन अब देखिए जो रेड कलर का जो आर्टरी है वो सिधे कहां पर जा रहा है यहां पर ध्यान दीजिए तो यहां पर आप लोग किड तो इसमें दो रिजन दिखाई देगा, एक तो कॉर्टेक्स और दूसरा मेडूला, लेकिन कॉर्टेक्स और मेडूला के बीच बीच में देख रहे हैं, आप लोग यह जो कुछ गोल सा जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, यह जो दिखाई दे रहा है, इसे हम लोग पि क्लाव मेरूला सुगरत क्लियरेटी में देख रहा है, आप लोग देख लो, बहुत यह अच्छा, आप लोग देखते रहा हो, और यह वीडियो काफी लोगों को सेयर भी करते रहा हो, देखे यहां पे जब नेफ्राउन में ब्लड फिल्टर हो जाता है, तो फिर वो वेंस काम रसत चाही हम लोग कहते हैं, और मेजर कैलिक्स से यूरीन और यहां पी उरेटर में आजाता है, और यूरेटर से हो धी सी नीचे की दरफ में ब्लड के दरफ बाहर की दरफ चला जाता है, और तो यह अच्छे से किढनी के बारे में आप लोग को बताया, लेकिन आप ल प्रजेक्टर के मादेम से दिखाने यह बहुत ही काम आता है तो इसलिए इस पर हमने सोचा कि आप लोग को भी दिखा दे चलिए नेस्ट हम लोग आते हैं लिमिक के पास तो यहां को आप लोग देखो कभी हमने आप लोग को एक बार क्लास नाइन्थ में पढ़ाया था कि ज यहांपर देखने को आपको जो मिल रहा है यह सब जो भी बोन यह फैलेंजेस का भोन है अब इसके बास से देख रहे हो कि आप लोग पड़े हो कि तीशो में कनेक्टिव टीशो या कनेक्टिव मॉसिल्स तो इन दोनों को जोड़ने का कीन जो मसिल्स कर र हैंशने करें तो इसी मसिल्स को हम लोग म स्पिंटर मसिल्स के नाम से जानते हैं या फिर कनेक्टिम को किए वह मसिल्स के बीनी नाम से जानते हैं कैसे हम अब student क उन्रुभी similar ने शभी मत्यूरते हैं तो हमारा जो हैंड है कुछू फी जारी बच्छ भी जा काहा है, तो यहां पे ध्यान दिजैर, और जो ब्लू कलर का दिखना है, उसद भी आप लोग भी तो यहां पे बहुत तो नीचा आलगे करना हैं, लोग को आसभी है, जालोर लोग को प्लोग नमाल देखने कोई हैं, लेकिन इनके अलाव कुछ इस्टोडेंट यह भी सोच रहा है यह जो यह लो कलर का दिख रहा है तो एक बात बताओ जब आप लोग क्लास 9 में पढ़ रहे थे तो हम एक एनिमल पढ़ाया थे एने लिडा का वुचरिया ब्रेंक आफ टाई तो उसमें हम आप लोग को यह बता आप लोग जानते हैं उस एनिमल का नाम नहीं तो आप लोग याद किये होगे उसे क्लास 9 में पढ़ाया हुआ है उसको तो इतनी बात हमें लग रहा है कि आप लोग बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा और आगे जो भी है यह सब 11 का टोपिक है इसलिए आप लोग यह उसका डिसेक्शन होगारा सब यह 11 का टोपिक है यह भी जो लंग्स होगारा का डिसेक्शन है यह सब जो है क्लास 11 का है 10 लेवल का नहीं है ने तो हम सब यह आप लोग को दिखाते हैं लिए थैंक्यू आप लोग को